भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं। एक, सबसे लंबा लिखित संविधान। आमतौर पर संविधान को दो प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है, लिखित और अलिखित संविधान। पहला आधुनिक लिखित संविधान अमेरिकी संविधान है। दूसरी ओर ब्रिटिश संविधान अलिखित है, इसमें रीति रिवाज और परंपराएं शामिल हैं, जो वर्षों से विकसित हुई हैं। भारत में हमारा लिखित संविधान है। भारत का संविधान दुनिया में सबसे लंबा है। मूल रूप से इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थीं। आज संविधान में 470 अनुच्छेद, 25 भाग और 12 अनुसूचियां हैं। मुख्य रूप से निम्नलिखित कारकों के कारण संविधान लंबा हो गया। केंद्र और राज्य दोनों के लिए एक ही संविधान है। जब भारत को स्वतंत्रता मिली, उस समय भारत सरकार अधिनियम 1935 लागू था थी। हमारे नेता इस अधिनियम से परिचित थे। उन्होंने हमारे संविधान को बनाते समय इस लंबे कार्य से बहुत कुछ उधार लिया था। भारत महान विविधता का देश है। ये कई अल्पसंख्यकों का देश है। इसकी कई भाषाएं, जातियां, नस्लें और धर्म हैं। इन विभिन्न समूहों की समस्याओं और हितों को संविधान में स्थान मिला है।
दो। आंशिक रूप से कठोर, आंशिक रूप से लचीला। कोई संविधान कठोर या लचीला हो, संशोधन की प्रकृति पर निर्भर करता है। यदि संवैधानिक कानून और सामान्य कानून कठोर प्रक्रियाओं में संशोधन करते हैं तो यह एक कठोर संविधान है। इसके विपरीत लचीले संविधान में संवैधानिक कानूनों और सामान्य कानूनों को सरल तरीके से संशोधित किया जाता है। भारत के संविधान के कुछ प्रावधानों को भारतीय संसद द्वारा साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है। संविधान के अधिकांश अन्य प्रावधानों में संशोधन के लिए संसद के दोनों सदनों में विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। संविधान के कुछ अन्य प्रावधान हैं जिन्हें अकेले संसद द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता है। इस तरह के प्रावधान के मामले में संशोधन विधेयक को पहले संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से प्रत्येक सदन के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई के समर्थन से अनुमोदित किया जाना चाहिए। फिर इसे भारत के कम से कम आधे राज्यों में विधायिकाओं द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। ये विभिन्न संशोधन प्रक्रिया हमारे संविधान को आंशिक रूप से कठोर और आंशिक रूप से लचीला बनाती है। तीन। संसदीय स्वरूप। भारत के संविधान ने सरकार के संसदीय स्वरूप को चुना है। इस प्रणाली में निचले सदन यानी लोकसभा में बहुमत वाली पार्टी सरकार बनाती है।
मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। कैबिनेट वास्तविक कार्यकारी प्रमुख है। राष्ट्रपति शासन प्रणाली में राष्ट्रपति कार्यकारी प्रमुख होता है। भारत में राष्ट्रपति केवल नामात्र का संवैधानिक प्रमुख होता है। ब्रिटेन में राजशाही वंशानुगत है, लेकिन भारत में राष्ट्रपति का पद निर्वाचित है। हमारे संवैधानिक संस्थापकों ने दो कारणों से संसदीय मॉडल को अपनाया। सबसे पहले, उनका मानना है कि सरकार का एक संसदीय रूप सरकार के राष्ट्रपति के रूप की तुलना में अधिक जिम्मेदार लोकतांत्रिक होगा। दूसरे, वे कुछ हद तक ब्रिटिश शासन के दौरान विशेष रूप से भारत सरकार अधिनियम 1935 के कार्यान्वयन के बाद सरकार के संसदीय स्वरूप से परिचित हैं।
चार। एकात्मक पूर्वाग्रह वाली संघीय सरकार। भारत एक संघ है। हालांकि भारतीय संविधान के पूरे पाठ में संघ शब्द को जगह नहीं मिलती है। भारतीय संविधान में संघ के तत्व मौजूद हैं। यह एक लिखित और कठोर संविधान है, एक दोहरी राजनीति है, और केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का एक संवैधानिक विभाजन है। एक स्वतंत्र न्यायपालिका भी है। सर्वोच्च न्यायालय केंद्र और राज्यों के बीच विवादों की मध्यस्थता करता है। सारे प्रावधान संघ के भारत को बनाते हैं, लेकिन भारतीय संघ में राज्यों की तुलना में केंद्र मजबूत है। केंद्र के पास अधिक वित्तीय शक्तियां हैं और राज्य अपने आर्थिक विकास के लिए काफी हद तक इस पर निर्भर हैं। राज्यपाल केंद्र के एजेंट के रूप में कार्य करता है। केंद्र राज्य का पुनर्गठन कर सकता है, लेकिन राज्य केंद्र का पुनर्गठन नहीं कर सकता। दूसरे शब्दों में, केंद्र अविनाशी है, जबकि राज्य नाशवान है। आपातकाल के दौरान केंद्र की शक्ति काफी बढ़ जाती है और राज्य कमजोर हो जाते हैं। भारत नाशवान राज्यों का अविनाशी संघ है। पाँच। मौलिक अधिकार। हमारे संविधान द्वारा नागरिकों को मौलिक अधिकारों की गारंटी दी गई है। संविधान के भाग तीन में इसकी गणना की गई है। ये अधिकार मौलिक हैं क्योंकि ये व्यक्ति के नैतिक और आध्यात्मिक विकास के लिए बुनियादी हैं और इन अधिकारों को संसद द्वारा आसानी से कम।